International space station धरती की सतह से चार सौ किलोमीटर ऊपर अंतरिक्ष में पृथ्वी के चक्कर लगा रहा है। यहाँ पर गुरुत्वाकर्षण ना होने के कारण अंतरिक्ष यात्री हवा में तैरते रहते हैं। लेकिन क्या आपने सोचा है कि इतने लंबे समय तक बिना किसी मनोरंजन के साधन के ये लोग space station में कैसे अपना वक्त गुजारते होंगे? नासा ने space station के अंदर अंतरिक्ष यात्रियों की मस्ती का एक वीडियो जारी किया, जिसमें वो हवा में झूलते हुए जैसे अम्यूजमेंट पार्क में राइड ले रहे ऐसे दिखाई दिए। इंटरनेशनल space station को हाल ही में इसकी कक्षा से कुछ किलोमीटर ऊपर धकेलना था ताकि ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण वापस नीचे की ओर ना गिरने लगे। ऐसा समय समय पर किया जाता रहता है। इसे ऑर्बिट राइज करना या रीबूस्ट करना कहते हैं, जिसमें space station मौजूदा स्थिति से थोड़ा ऊपर चला जाता है। स्पेस डॉट कॉम के अनुसार space station की कक्षा में होने वाले इस बदलाव के लिए इसके सभी इंजन चालू किए गए ताकि इसको कुछ किलोमीटर ऊपर धकेला जा सके। इसी दौरान space station में मौजूद अंतरिक्ष यात्रियों को मस्ती सूझी और वो ऊपर से नीचे इसमें झूलने लगे, जैसे कि वो अम्यूजमेंट पार्क में राइड ले रहे हों। आपको बता दें, space station को सत्ताईस जनवरी को ऊपर धकेला गया। इसके लिए इसके इंजन तेरह मिनट तक चालू किए गए। इसी दौरान space यात्रियों ने space station में एक कैमरा रिकॉर्डिंग पर लगा दिया। फिर इन्होंने जो मस्ती की वो देखने लायक थी। इन्होंने अपने पैरों को सिकोड़ लिया और शरीर को एक बॉल की तरह बना लिया जो ऊपर से नीचे झूल सके। जब इंजन चालू हुए तो इन्होंने space station में एक इंटरनल फोर्स पैदा किया। इससे अंतरिक्ष यात्री ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर राइड लेने लगे। फिलहाल आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें इस पर कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं।
ऐसी ही और खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।